तो इस तो आज की इस वीडियो में आपको सहरा रिफंड के लिए ओनलेन अप्लाई करने का बिल्कुल कम्प्लीट और लाइफ प्रोसेस दिखाने वाला हूं तो अगर आपने इस वीडियो को ध्यान से देख लिया तो आपको कोई भी दूसरी वीडियो देखने के जरुवत नहीं पड़ेगी तो चली शुरू करते हैं तो इसके लिए आपको सहरा डिफंड पॉर्टल प्याना है इसका डारिक लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सबसे पहले यहां पर आप रिजिस्टर करेंगे डेपोजीटर रिजिस्टरिशन पर क्लिक करके यहां पर अपने अधार काट का लास्ट फो डिजिट देंगे फिर जो आपके अधार कार्ट से मॉयल नंबर लिंक है उस मॉयल नंबर को देकर get OTP पर क्लिक करेंगे आपके इस अधार कार्ट से link मॉयल नंबर पर OTP चाहेगा OTP देकर verify OTP पर क्लिक करेंगे आपका registration यहाँ पर complete हो जाएगा registration complete होने के बाद अब आपको login करना है OTP जाएगा OTP देकर verify OTP पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक consistency पर जाएगा नीचे आप इसे accept करके आई और साथ ही यहाँ पर आपके इस आधार कार्ट से जो bank account लिंक होगा उस bank का यहाँ पर नाम भी आ जाएगा सहरा में फसा हुआ आपका पैसा इसी bank account में transfer किया जाएगा इस बात को आपको ध्यान रखना है नीचे email id देना optional है आप चाहें तो दे सकते हैं या आप इसे छोड़ सकते हैं लेकिन मैं आपको recommend करूँगा कि यहाँ पर आप email id जरूर दे दे email id देने के बाद नीचे आप save email पर क्लिक करेंगे personal detail save successfully अब नीचे आप next पर क्लिक करेंगे अब third step में यहाँ पर आपको बिल्कुल ध्यान से अपना claim detail देना है सबसे पहले यहाँ पर society का नाम select करेंगे select society पर क्लिक करेंगे आपके सामने सहरा के चार society का नाम लिख कर आ जाएगा अगर आपने सहरा के इन चार society में से किसी भी एक society में पैसा invest करा था जमा करा था तो उसका refund के लिए यहाँ पर आप अपलाई कर सकते हैं तो यह society का नाम कहाँ पर मिलेगा यह society का नाम आपके bond paper के सबसे उपर में लिखावा मिल जाएगा मेरे case में मेरा है सहरा आयन universal multipurpose society limited तो मैं इसी society को वहाँ पर select करूँगा तो आपको अपने bond paper पर देख लेना है कि आपने सहरा के किस society में पैसा जमा करा था और उसे society के नाम पर यहाँ पर select कर लेना है अब यहाँ पर आपको membership number देना है यह membership number भी आपको bond paper पर लिखावा मिल जाएगा bond paper में membership number के सामने जो number आपको लिखावा दिखेगा उसी को वहाँ पर enter करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको account number देना है यह account number भी आपको bond paper पर लिखावा मिलेगा bond paper के दूसरे page में आएँगे नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक control number लिखावा मिलेगा, यही control number आपका account number होता है, तो इसी control number को वहाँ पर account number में enter करेंगे, अब यहाँ पर receipt number देना है, यह receipt number भी आपको bond paper मिलेगा, bond paper के पहले page में आएंगे, उपर आपको receipt number में, receipt number के सामने जो लिखावा मिलेगा उसे आपको वहाँ पर एंटर करना है उसके बाद यहाँ पर certificate या passbook number देंगे तो यह certificate number भी आपको bond paper पर लिखाओ मिलेगा यहाँ पर देख सकते हैं कि certificate number साफ साफ लिखा है तो इसी certificate number को वहाँ पर आप enter करेंगे यहाँ पर account opening date में आप उस date को यहाँ पर enter करेंगे जिस date में आपने पैसा सहारा के किसी भी society में जमा करा था तो यह date भी आपको bond paper पर लिखावा मिल जाएगा first page में नीचे date के सामने जो date आपको लिखावा नजर आ रहा है वही आपका account opening date है इसे आपको वहाँ पर enter करना है deposit और contribution amount में आप यहाँ पर उस amount को enter करेंगे जितना amount आपने सहारा के किसी भी society में जमा करा था तो यहाँ पर आपको sum of contribution में जो सामने amount लिखावा नजर आएगा उसे आपको वहाँ पर enter करना है तो मेरे case में 8,050 रुपया है तो मैं इसे वहाँ पर enter कर दूँगा अब यहाँ पर आपसे यह पुछा जा रहा है क्या आपको सहारा के तरप से कोई पैसा मिला है या नहीं अगर मिला है तो इसे आप चेक करके वह amount यहाँ पर बताएंगे जितना आपको मिला है अगर नहीं मिला है तो इसे आप चेक नहीं करेंगे नीचे आपसे यह पुछा जा रहा है क्या आपने सहारा के society से loan लिया है या नहीं तो अगर नहीं लिया है तो इसे आप चेक नहीं करेंगे अगर लिया है तो इसे चेक करके यहाँ पर आपको detail बताना होगा नहीं लिया है तो इसे आप uncheck ही रहने देंगे अब यहाँ पर आपको deposit certificate upload करना है आपका deposit certificate आपका bond paper ही होता है तो यहाँ पर आपको bond paper upload करना है लेकिन ध्यान रखे कि bond paper का first page और second page दोनों upload करना है जैसे कि आप दिख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर first page और second page का pdf बना लिया है इसे मैं यहाँ पर upload करूँगा इस बत का दिखन रखे कि आपका document jpg, png या pdf format में ही होना चाहिए आपका document 200kb से ज़्यादा नहीं होना चाहिए तो document upload करने के लिए choose fire पर click करेंगे और जहाँ पर आपका document है उसे select करके open पर click करेंगे click करते ही आपके document का preview आजाएगा उसे आप यहाँ पर check कर सकते हैं फिर नीचे यहाँ पर add claim पर click करेंगे नीचे आपका claim add हो चुका है यहाँ पर आपको दोबारा अपने claim के detail को check कर लेना है उसे verify कर लेना है आप चाहें तो अपने claim को यहाँ से edit या delete भी कर सकते हैं इसी तरह से जितने भी आपके पास claim है उन सभी claim को यहाँ पर बारी-बारी से add claim पर click करके add कर लेना है तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर 2 claim को add कर लिया है जिसका मैं यहाँ पर claim apply करने जा रहा हूं उसने सहारा में 2 बर पैसा जमा किया था इसलिए उसके पास दो बॉंड था तो मैंने यहाँ पर दोनों क्लेम को एड कर दिया है ध्यान रखे कि दोनों क्लेम एक ही परसंड का होना चाहिए स्थारे डेटल को वेरिफाई करने के बाद नीचे आपको next पर क्लिक करना है फिर आपके सामने इस तरह का page आएगा यहाँ पर आपको बता डाउनलूड करके इसे print out करना है अगर यह form जनरेट नहीं होता है तो आप generate claim request form पर क्लिक करके इसे दोबाला generate कर सकते हैं इसे आप या तो download कर सकते हैं या पिडियाप में save कर सकते हैं या अगर आपको पस printer है तो इसे आप direct print out करके बाहर निकाल सकते हैं चलिए हम इसे download कर लेते हैं Donald form पर क्लिक करेंगे इस तरह का एक message आएगा इसे आप पढ़ लेंगे यहां फिर ok पर क्लिक करेंगे यह रहा आपका claim form सबसे पहले आपको इस claim form को print out करके बाहर निकालना है फिर claim form पर यहां पर आपको applicant का एक रंगीन passport size photo chip का आना है फिर इस passport size photo पर आपको applicant का signature लेना है signature इस तरह से लेना है ताकि आधा signature photo पर आए और आधा signature नीचे आए फिर bank name में यहां पर आप उसी bank name को लिखेंगे जो bank name applicant के अधार कार्ट से link है तो application के second step में आपने देखा होगा कि applicant के अधार कार्ट से कौन सा bank account link है उसी bank name को यहां पर आप लिख देंगे उसके बाद नीचे आएंगे यहां पर आपको signature of deposited में applicant का signature लेंगे फिर नीचे यहां पर place में गौन या शाहर का नाम देंगे फिर upload करना होगा तो चलिए हम इस application form को पहले ready कर लेते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने यहां पर claim form बिल्कुल ready कर लिया है ठीक इसी तरह से आपको भी ready करके अपने computer या mobile में scan करके रख लेना है उसके पाद आपको फिर से इसी page पर आना है नीचे आएंगे यहां प फिर यहां पर उसी claim form को दोबारा upload करेंगे जिसे अभी आपने photo chip करकर ready करके scan करके रखा था इसके लिए आप choose file पर click करेंगे और जहां पर आपने claim form को save करके रखा था उसे select करके open पर click करेंगे फिर आपके claim form का preview आएगा उसे check करने के बाद नीचे आप upload पर click करेंगे file uploaded successfully अब नीचे आपको next पर click करना है फिर आपके सामने thank you का message आएगा your claim has been successfully received साथ ही यहां पर आपको एक acknowledgement number भी मिल जाएगा इसे आप चाहें तो screenshot करके अपने computer या mobile में save करके रख सकते हैं या अगर आपने किसी customer का यहां पर claim form apply करा है तो आप इसे print out करके भी उन्हें दे सकते हैं print out करने के लिए आपको control P select करना है उसके बाद आप चाहें तो इसे print out करके customer को दे सकते हैं इतना करने के बाद अब आपको कुछ नहीं करना है बस आपको 40-45 दिनों तक wait करना है आपका document verify किया जाएगा फिर आपका पैसा आपके direct bank account में transfer कर दिया जाएगा अगर आप इसी तरह का कोई भी online काम हमसे घर बैठे करवाना चाहते हैं तो आप इस नमबर में WhatsApp कर सकते हैं वीडियो पूसन है तो इसे like करें दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें अगर आपके मन में अभी कोई question है तो रिचा आप मुझे comment करके पूछ सकते हैं